Hello and welcome everyone, मैं धीरज यादव आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं हमारे एजुकेशनल प्लेटफॉर्म Competition Community पर। तो अगर हम बात करें तो आज हम लोग यहाँ पे क्यूब एंड Cuboid का पार्ट टू डिस्कस करने वाले हैं। अगर प्रीवियस सेशन की बात करें तो प्रीवियस सेशन में हम लोगों ने कलर्ड क्यूब्स की बात करी थी और उसके बाद हम लोगों ने बात करी थी कि, कितने ऐसे क्यूब्स होंगे जिनके वन सरफेस कलर होंगे, कितने ऐसे क्यूब्स होंगे जिनके टू सरफेस कलर होंगे और कितने ऐसे क्यूब होंगे जिनके थ्री सरफेसेस कलर होंगे या फिर आपके कलरलेस क्यूब्स कितने होंगे, इसके बारे में हम लोगों ने चर्चा करी थी। फिर उसके बाद हम लोगों ने अलग अलग सरफेसेस पे अलग अलग कलर किया, यानी कि हम लोगों ने क्या किया, अपोजिट सरफेसेस पे अलग अलग कलर किया, उसके बेसिस पर हम लोगों ने क्वेश्चंस डिस्कस किए और साथ ही साथ एडजेसेंट सरफेसेस में हम लोगों ने अलग अलग कलर से पेंट किया बड़े क्यूब को और इसके आधार पर हम लोगों ने क्वेश्चंस को क्या किया, डिस्कस किया। आज के सेशन की अगर मैं बात करूं तो देखिए आज यहाँ क्या कुछ खास रहने वाला है। पहली चीज़ तो ये कि हम लोग क्यूब से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे, साथ ही साथ यहाँ पे हम लोग Cuboid के बारे में भी बात करेंगे। क्लियर? चलिए, तो I hope कि लास्ट सेशन में जो मैंने क्वेश्चंस कराए थे आप सभी ने क्या किया, क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करी, क्वेश्चंस का रिवीजन किया होगा। और आज हम लोग यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं क्यूब से रिलेटेड कुछ अलग क्वेश्चंस को। चलिए, बहुत ही इंटरेस्टिंग सेशन होने वाला है, बहुत मज़ा आने वाला है यहाँ पे क्वेश्चंस को सॉल्व करने में और काफ़ी कुछ यहाँ पे हम सीखने वाले भी हैं। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूँ यहाँ पे, चलिए हम लोग यहाँ पे एक स्ट्रक्चर ड्रॉ करेंगे। स्ट्रक्चर की अगर मैं बात करूं तो जैसा कि आपको यहाँ पे दिया गया है, एक घन की दो निकटवर्ती सतहों को लाल रंग से रंगा गया है, अन्य दो निकटवर्ती सतहों को नीले रंग से रंगा गया है तथा शेष दो को रंगहीन छोड़ दिया गया है। फिर इसे हमने क्या किया, 64 स्मॉल इक्वल क्यूब्स में डिवाइड कर दिया। It means अगर यहाँ पे हम n की वैल्यू की बात करें तो मैंने क्या कहा था, क्यूब रूट निकाल लेंगे और n की वैल्यू कितनी मिल जाएगी अपने को, चार मिल जाएगी। तो फटाफट से हम यहाँ पे क्या करते हैं, एक स्ट्रक्चर ड्रॉ करते हैं। स्ट्रक्चर की बात करें, अगर n की वैल्यू फोर है तो नंबर ऑफ कट्स की बात करें कितने हो जाएंगे, नंबर ऑफ कट्स हो जाएंगे तीन, एक दो तीन। और इस प्रक्रिया को हम कितनी बार दोहराएंगे, तो इस प्रक्रिया को हम तीन बार दोहराते हैं। यानी कि अगर हम बात करें टोटल नंबर ऑफ कट्स की तो कितने हो जाते हैं, n minus one into three.
चलिए, ये हो गई बात किसकी, स्ट्रक्चर की। अब हम लोग बात करेंगे यहाँ पे किस सरफेस को किस कलर से रंगा गया है इसके बारे में। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं तो बोला जा रहा है टू एडजेसेंट सरफेस, यानी कि दो निकटवर्ती सतहों को किस रंग से रंगा गया है, लाल रंग से रंगा गया है। तो हम मान लेते हैं इसको किस रंग से रंगा गया है, रेड, और सामने वाले को किस रंग से रंगा गया है, रेड। फिर बोल रहा है आपके दो निकटवर्ती सतहों को नीले रंग से रंगा गया है, यानी कि अगर हम नीचे वाले को मान लेते हैं ब्लू और साइड वाले को मान लेते हैं ब्लू। फिर आपसे बोल जा, बोला जा रहा है कि दो सतहों को हम क्या करते हैं, कलरलेस छोड़ देते हैं, यानी कि रंगहीन छोड़ देते हैं, उस पर कोई भी कलर नहीं करते, तो इसको हम मान लेते हैं कलरलेस, यानी कि रंगहीन सतह। क्लियर। चलिए, क्यों इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्या हम गलतियां करते हैं इस प्रकार के प्रश्न में, इसके बारे में हम लोग यहाँ पे जानेंगे। तो सभी लोग पहले तो क्या करोगे, अपना अपना आंसर निकालोगे और उसके बाद क्या करोगे, मैच कराओगे कि कितने आपके क्वेश्चंस यहाँ पे करेक्ट हो रहे हैं, और सभी का रिप्लाई आपको कहाँ करना है, कमेंट बॉक्स में रिप्लाई करना है। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं तो बोला है केवल दो सतह क्या हो, लाल हो। कितने ऐसे यहाँ पे क्यूब हैं जिनके केवल और केवल क्या हो, दो सतह लाल हो, और शब्द यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है केवल, यानी कि ओनली। ठीक है, इसके बारे में मैंने आप लोगों से चर्चा करी है। तो ओनली टू सरफेस रेड की बात कर रहा है, इट मीन्स बाकी के सरफेसेस पे कोई भी कलर नहीं होना चाहिए। ऐसे घनों की संख्या की अगर हम बात करें तो पहले आप लोग मिलाएंगे कि आपके कितने ऐसे क्यूब बन रहे हैं जिनके केवल दो सतह का रंग क्या है, लाल है। उसके बाद हम लोग यहाँ पे स्ट्रक्चर पे समझने का प्रयास करेंगे। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं, यहाँ पे आपको दो ऐसे घन मिलेंगे जिनका क्या है, दो सरफेस लाल है। इस वाले को हमें कंसीडर नहीं करना है, इस वाले को हमें कंसीडर नहीं करना है। क्यों नहीं करना है, क्योंकि दो सरफेस लाल है लेकिन साइड वाला आपको क्या मिल जाएगा, ब्लू मिल जाएगा, इसलिए हम इसको कंसीडर नहीं करेंगे। क्लियर। और यहाँ पे एक क्यूब आपका बनता हुआ दिखाई दे रहा है जिसके केवल और केवल दो सतह क्या है, लाल रंग की। अगर ध्यान दीजिए तो यहाँ पे आपको मिलेगा रेड, यहाँ पे मिलेगा आपको रेड, और ये जो साइड वाला आपको सरफेस दिखाई देगा ये कैसा दिखाई देगा, कलरलेस दिखाई देगा, यानी कि यहाँ पे भी आपको केवल और केवल दो सतह का रंग क्या मिलेगा, लाल मिलेगा। इट मीन्स ऐसे घनों की संख्या कितनी हो जाएगी, तो ऐसे घनों की संख्या हो जाएगी तीन। अब आपको बताना है कि आपके ऐसे कितने घन यहाँ पे निकल करके आए जिनके केवल दो सरफेस क्या है, रेड है। ये हो गई आपके क्वेश्चन नंबर वन, यानी कि पहले प्रश्न की बात। क्लियर। अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे अगले पूछे गए प्रश्न के बारे में। अगला प्रश्न में आपसे पूछा जा रहा है केवल एक सतह का रंग क्या है, नीला है, यानी कि ओनली वन सरफेस इज क्या, ब्लू।
तो यहाँ पे अगर हम बात करें केवल एक सतह का रंग लाल है, इसको यदि हम निकाल लेते हैं तो केवल एक सतह का रंग नीला है, इसको भी हम आसानी से क्या कर पाएंगे, निकाल पाएंगे। यानी कि नीले के लिए हमें अलग से यहाँ पे जाने की जरूरत नहीं है, हम इसको किसके लिए निकाल लेंगे, हम इसको निकाल लेंगे रेड के लिए। Only one surface is red. Red के लिए जो आंसर आएगा वही आंसर आपका किसके लिए आएगा, नीले के लिए आएगा, जो कि आपको यहाँ पे अगले क्वेश्चन में देखने को मिल भी रहा है। तो हम बात करेंगे इस तीसरे वाले क्वेश्चन की, यानी कि केवल एक सतह का रंग क्या है, लाल है, ऐसे कितने क्यूब्स यहाँ पे आपको देखने को मिल रहे हैं। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं तो सेंटर क्यूब जो आपके होते हैं, यानी कि ये वाले जो कि सरफेसेस पे पाए जाते हैं, चार यहाँ मिले जाएंगे, चार यहाँ मिल जाएंगे। ये आठ तो हमें पता है, इसको हम आसानी से निकाल सकते थे, इसको हम लोगों ने पढ़ रखा है। इसके अलावा कितने ऐसे क्यूब हैं जिनके केवल क्या है, एक सरफेस कलर है। तो ध्यान दीजिए आठ तो ये हो गए, आठ के अलावा अगर मैं बात करूं तो देखो ये वाला नौ, दस, और इसकी बात करें तो देखो यहाँ पे होगा ऊपर रेड, साइड में होगा कलरलेस, यहाँ होगा कलरलेस, यानी कि ये भी जुड़ गया। कितने जुड़ गए, तीन। फिर इसकी बात कर लेते हैं चार, पाँच, छः, सात, यानी कि सात और ऐसे घन मिलेंगे जिनका केवल क्या होगा, एक सतह का रंग लाल होगा। अगर इस वाले हम क्यूब की बात करें तो देखिए यहाँ पे तो रेड होगा, साइड में क्या हो जाएगा, कलरलेस। इस वाले क्यूब की अगर हम बात करें तो आप देख सकते हैं यहाँ पे क्या हो जाएगा, रेड और साइड में क्या हो जाएगा, कलरलेस। इन क्यूब्स की अगर हम बात करें तो ऊपर में आपको लाल दिखाई देगा, पीछे में कलरलेस, साइड में कलरलेस, ऊपर में लाल, साइड में कलरलेस, ऊपर में लाल, साइड में कलरलेस। यानी कि कितने और एक्स्ट्रा यहाँ पे क्यूब्स ऐसे मिले आपको जिनका केवल एक सरफेस क्या था, लाल था, तो आपको सात और ऐसे घन मिले। यानी कि यहाँ पे अगर हम बात करें ऐसे कितने घन हैं जिनके केवल एक सतह का रंग लाल है, तो इसके लिए उत्तर हो जाएगा पंद्रह। इन द सेम वे यहाँ पे अगर हम बात करें नीले के लिए तो नीले के लिए भी आपका उत्तर क्या आ जाएगा, पंद्रह। क्लियर। चलिए अब हम बात करते हैं ऐसे घनों की संख्या की जिनके केवल क्या है, दो सतह का रंग नीला है। तो जब हमने केवल दो सतह का रंग लाल निकाला तो उसके लिए हमें उत्तर मिला तीन। इट मीन्स केवल दो सतह का रंग नीला है, इसके लिए भी उत्तर कितना हो जाएगा, तीन। अगले यदि मैं पूछे गए प्रश्न की बात करूं तो पूछ रहा है रंगहीन घनों की संख्या, यानी कि कितने ऐसे क्यूब्स हैं जो कि क्या है, कलरलेस हैं। तो कलरलेस क्यूब्स की बात करें तो जो पहले हम लोगों ने बेसिक पढ़ रखा है उससे हम लोग बात करेंगे कलरलेस क्यूब्स की, और फिर यहाँ पे देखेंगे एक्स्ट्रा कितने आपके क्यूब्स बनते हुए दिखाई दे रहे हैं जो कि क्या है, कलरलेस हैं। तो बेसिकली अगर हम बात करें तो कलरलेस क्यूब्स की वैल्यू कितनी होती है, एन क्यूब, और एन की वैल्यू कितनी आ रही है, चार।
तो एन माइनस टू का क्यूब, सॉरी एन माइनस क्या होता है, टू का क्यूब होता है। और यहाँ पे अगर हम एन माइनस टू की बात करें तो एन की वैल्यू आ रही है चार, यानी कि एन माइनस टू करोगे दो, और दो का जब क्यूब करोगे तो वैल्यू मिल जाएगी आठ, यानी कि आठ घन तो बेसिकली ऐसे होंगे ही होंगे जिनके क्या होंगे, सभी के सभी सतह कलरलेस होंगे, यानी कि रंगहीन होंगे। इसके अलावा अगर मैं बात करूं यहाँ पे तो कितने ऐसे क्यूब एक्स्ट्रा मिलने वाले हैं हमें जिनका क्या होगा, आ, सारे के सारे सरफेस कलरलेस होंगे। तो ध्यान दीजिए, अगर हम बात करें इस वाले क्यूब की, सबसे पहले तो सरफेस वाले सेंटर क्यूब की बात कर लेते हैं, आठ ये मिल गए। उसके बाद अगर हम बात करें इन क्यूब्स की तो चार यहाँ पे मिल जाएगा जिसका कोई भी सरफेस कलर नहीं होगा, और चार मिल जाएगा आपको कहाँ, साइड में जिसका कोई भी सरफेस कलर नहीं होगा, यानी कि आठ क्यूब आपको और ऐसे मिल गए। इसके अलावा अगर हम बात करें तो इन दो क्यूब्स की, यानी कि ये वाला अगर हम क्यूब की बात करें और ये वाले हम क्यूब की बात करें तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, कलरलेस, और साइड में भी क्या हो जाएगा, कलरलेस, यानी कि दो और ऐसे क्यूब मिलेंगे जो कि क्या होंगे, कलरलेस होंगे, यानी कि जिनके किसी भी सतह पे कोई रंग नहीं होगा। अब यहाँ पे आपके दिमाग में एक बात ये भी आती है कि अगर मान लीजिए हम पनीर के टुकड़े की बात कर रहे हैं, हम लकड़ी के गुटके की बात कर रहे हैं, तो उसका अपना क्या होता है, एक रंग होता है। लेकिन यहाँ पे आप कहते हैं कलरलेस, यानी कि कोई रंग है ही नहीं। तो ध्यान दीजिए यहाँ पे हम हर एक रंग, उस रंग को कलरलेस कंसीडर करेंगे जो कि यहाँ पे आपको मेंशन नहीं किया गया है। यानी कि अगर आप पनीर का टुकड़ा भी लेते हैं और वहाँ पे अगर बात कर रहा है लाल, हरे और नीले रंग की, तो इट मीन्स जो अंदर आपको पनीर का टुकड़ा मिलेगा उसका रंग तो वाइट होगा, लेकिन उसको हम बोलेंगे क्या, कलरलेस। ठीक है, तो इसको लेके बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है। चलिए, तो यहाँ पे हम बात करें तो आपको दो एक्स्ट्रा ऐसे क्यूब्स मिल गए जो कि क्या होंगे, कलरलेस होंगे, यानी कि जिनके किसी भी सतह पे कोई रंग नहीं होगा। और ऐसे घनों की अगर हम संख्या की बात करें तो कुल कितने ऐसे घन हो गए, तो ऐसे कुल घनों की संख्या हो गई आठ। अब बात कर रहे हैं केवल तीन सतह रंगीन वाले घनों की संख्या की, तो हमें पता है ऐसे घनों की संख्या कितनी होती है, आठ होती है। तो यानी कि ऐसे क्यूब्स की अगर हम बात करें तो कौन से क्यूब्स होते हैं, तो ये होते हैं कॉर्नर क्यूब्स। तो चलिए हम लोग यहाँ पे कॉर्नर का थोड़ा सा एनालिसिस करते हैं। अगर मैं इस वाले कॉर्नर की बात करूं तो यहाँ मिलेगा रेड, यहाँ मिलेगा आपको कलरलेस और पीछे मिलेगा कलरलेस, यानी कि कितने सरफेस पे कलर, केवल एक। इस वाले कॉर्नर की बात करूं तो यहाँ मिलेगा रेड, यहाँ मिलेगा रेड, यहाँ मिलेगा कलरलेस, यानी कि इसको भी हम कंसीडर नहीं करेंगे। ये यहाँ मिलेगा रेड, नीचे मिलेगा ब्लू, साइड में मिलेगा कलरलेस, इसको भी हमें कंसीडर नहीं करना है। यहाँ पे मिलेगा कलरलेस, पीछे मिलेगा कलरलेस और नीचे मिलेगा ब्लू, यानी कि इसको भी हमें कंसीडर नहीं करना है।
इन द सेम इस वाले कॉर्नर की बात करें तो रेड पीछे मिलेगा कलरलेस, साइड में मिलेगा ब्लू, इसको भी हमें कंसीडर नहीं करना है। इसकी बात करें तो यहाँ मिलेगा रेड, यहाँ मिलेगा रेड और साइड में मिलेगा ब्लू, यानी कि हम इसको कंसीडर करेंगे। इसकी बात करें तो यहाँ मिलेगा रेड, यहाँ मिलेगा ब्लू और साइड में मिलेगा ब्लू, यानी कि इसको भी हमें क्या करना है, कंसीडर करना है। और इसके पीछे एक आपका कॉर्नर होगा जहाँ पे आपको नीचे में मिल जाएगा क्या, ब्लू, साइड में मिल जाएगा ब्लू, लेकिन पीछे क्या होगा, वो कलरलेस होगा, यानी कि उसको भी कंसीडर नहीं करना है। तो यहाँ पे केवल और केवल दो ऐसे कॉर्नर्स हैं जिनके तीन सतह क्या हो रही हैं, रंगीन होती हुई दिखाई दे रही है, यानी कि केवल तीन सतहें रंगीन की अगर हम बात करें तो उत्तर कितना हो जाएगा, दो ऐसे क्यूब होंगे जिनकी केवल तीन सतहों का रंग क्या होगा, कलरफुल होगा। बाकी के अगर हम बात करें कॉर्नर क्यूब्स की तो कम से कम ऐसा होगा कि दो सतहें रंगीन है, एक सतह रंगीन है, लेकिन तीन सतह रंगीन वाले घन बाकी के कॉर्नर्स पे आपको बनते हुए दिखाई नहीं देंगे। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करें तो पूछ रहा है अधिकतम दो सतहें क्या हो, रंगीन हो, यानी कि at most two colour, two surfaces are coloured, यानी कि एटमोस्ट बोला है तो ध्यान दीजिए यहाँ पे हम बात करेंगे किसकी, जीरो की, वन की और टू की। यानी कि यहाँ पे सिंपली हमें कि-, किसको घटा देना था, हमें घटा देना था थ्री सरफेस कलर्ड क्यूब्स की। और ऐसे घनों की संख्या की बात करें जिनके तीन सतह रंगीन है तो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है दो। और कुल घनों की संख्या की बात करें तो कितने बन रहे हैं, चौंसठ, यानी कि यहाँ पे अगर हम बात करें उत्तर की तो उत्तर कितना हो जाएगा, सिक्सटी टू, यानी कि बासठ। क्लियर। चलिए फिर आपसे बोला केवल दो सतहें नीले तथा, देखिए यहाँ पे मिस्टेक है, नीले तथा लाल रंग से रंगी गई हैं। इसको देख लेते हैं, इंग्लिश में भी सेम मिस्टेक तो नहीं है, ब्लू एंड रेड इंग्लिश में करेक्ट है आपका, only two surfaces are coloured with blue and red. ठीक है, चलिए तो अगर हम बात करें केवल दो सतहें नीले तथा लाल रंग से रंगी गई हो, ऐसे हमें क्या करना है, घनों की संख्या बतानी है। तो अगर हम बात करें, देखो सबसे पहले तो ये वाला क्यूब, ऊपर क्या होगा, रेड होगा, साइड में क्या मिलेगा, ब्लू मिलेगा, और पीछे क्या मिलेगा, कलरलेस, यानी कि एक तो ये हो गया, फिर ऊपर रेड साइड में ब्लू, ये हो गया दूसरा, यहाँ पे रेड साइड में ब्लू, ये हो गया आपका तीसरा। इसको हम कंसीडर नहीं करेंगे, क्यों, क्योंकि यहाँ पे तीन सरफेस कलर है। फिर हम बात करेंगे इस वाले की, ये हो जाएगा आपका चौथा, ये हो जाएगा आपका पांचवा।
ये हो जाएगा आपका छठा, ये हो जाएगा आपका सातवां, ये हो जाएगा आपका आठवां। यानी कि अगर आप ध्यान दें तो यहाँ पे मिल रहा है एक ऐसे क्यूब जिनके क्या है, एक सरफेस पे रेड है और एक सरफेस पे क्या है, ब्लू है, जबकि पीछे क्या है, कलरलेस। यहाँ पे एक सरफेस पे रेड, साइड में ब्लू, यानी कि कितने हो गए, दो। एक सरफेस पे रेड, साइड में ब्लू कितने हो गए, तीन। एक सरफेस पे रेड, साइड में ब्लू कितने हो गए, चार। एक सरफेस पे रेड, साइड में ब्लू कितने हो गए, पाँच। फिर बात करें तो ये वाला क्यूब हो गया छः, ये वाला क्यूब हो गया सात और ये वाला क्यूब हो गया आठ। यानी कि आठ ऐसे घन हैं जिनका क्या है, एक सतह लाल तथा एक सतह का रंग क्या है, नीला है। ऐसे घनों की संख्या कितनी हो गई, आठ। क्लियर? तो I hope कि आप में से मोस्टली बच्चों ने जो पहला सेशन अटेंड किया है उनके ऑलमोस्ट क्वेश्चंस के आंसर क्या आए होंगे, करेक्ट आए होंगे। अगर गलत हो भी रहे हैं तो आपको क्या कर लेना है, थोड़े से क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर लेनी है। और मैंने कहा था कि देखो फॉर्मूले हर जगह आपके काम नहीं आएंगे। फॉर्मूले क्या थे, केवल और केवल बेसिक क्वेश्चंस तक ही अप्लीकेबल होंगे, लेकिन जैसे ही क्वेश्चन में आपको चेंजेस देखने को मिलेंगे, कंडीशंस देखने को मिलेंगी, वैसे वैसे आपके फॉर्मूले फेल होते हुए नजर आएंगे। तो कहीं ना कहीं आपको बेसिक कॉन्सेप्ट पता होना आवश्यक है। क्लियर? चलिए अब हम लोग यहाँ पे बात करेंगे किसकी, अब हम लोग यहाँ पे बात करेंगे Cuboid की, जो कि आपका बेस्ड होने वाला है Cuboid पर। तो इससे पहले कि हम इस क्वेश्चन को डिस्कस करें, हम लोग यहाँ पे Cuboid से रिलेटेड कुछ बेसिक कंसेप्ट्स को भी यहाँ पे डिस्कस करेंगे। क्लियर? तो हम लोग सबसे पहले यहाँ पे क्या करने वाले हैं, क्यूब और Cuboid का कंपैरिजन करने वाले हैं। जैसे कि यहाँ पे आपको क्वेश्चन में दिया है five centimetre is to four centimetre. अच्छा, यहाँ पे क्यूब की लंबाई चौड़ा, Cuboid की लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई आपको दी गई है चार, तीन और पाँच। यानी कि सबसे पहली चीज़ तो यहाँ पे आप ये देखेंगे कि जो आपका क्यूब होता था वहाँ पे प्रत्येक भुजा की जो लंबाई होती थी वो क्या होती थी, समान होती थी। जबकि हम बात करेंगे यहाँ पे Cuboid की, तो Cuboid में क्या होगा, प्रत्येक भुजा की जो आपकी लंबाई है वो क्या होने वाली है, वो आपकी अलग अलग होने वाली है। क्लियर? इसका कलर थोड़ा सा चेंज कर लेते हैं। चलिए चलिए यहाँ पे हम लोग समझने का प्रयास करेंगे क्यूब और Cuboid के बीच का डिफरेंस। तो सबसे पहले हम बात करते हैं क्यूब की।
क्यूब की बात करें तो क्यूब की जो प्रत्येक भुजा है उसकी लंबाई क्या होती है, समान होती है। जबकि हम बात करें क्यूबॉइड की, तो अगर हमने मान लिया यहाँ पे three is to three is to three का क्या था, एक घन था, जिसे हम लोग डिवाइड करेंगे one is to one is to one के स्मॉल घनों में, यानी कि क्यूब्स में। जबकि हम बात करें क्यूबॉइड की, तो यहाँ पे हम ले लेते हैं एक two is to three is to four का एक घन। टू की अगर हम बात करें तो इसकी लंबाई कितनी है, ऊंचाई इसकी हम मान लेते हैं दो, चौड़ाई हम मान लेते हैं इसकी कितनी तीन, लंबाई मान लेते हैं इसकी हम चार और ऊंचाई मान लेते हैं हम इसकी दो। ये हो गया आपका ऊंचाई, ये हो गया आपका चौड़ाई और ये हो गया आपका लंबाई। क्लियर? तो इस प्रकार आप देख पा रहे हैं कि क्यूबॉइड में क्या होता है, भुजाओं की जो लंबाई है वो क्या होती है, अलग अलग होती है। इसके बाद हम लोग फॉर्मूले से भी इसको कंपेयर करेंगे। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, अब इसको हम लोग करेंगे one is to one is to one के स्मॉल क्यूब्स में कन्वर्ट, यानी कि हम क्या करेंगे, अब इस घनाभ को एक बाई एक बाई एक के छोटे घनों में क्या करेंगे, परिवर्तित करेंगे। यहाँ पे मैं आपको फॉर्मूले का भी कंपेयर, अ, कंपैरिजन करके दिखाऊंगा और साथ ही साथ हम लोग क्या करेंगे, बेसिक प्रॉपर्टी से यहाँ पे समझने का प्रयास करेंगे, जिससे अगर हमें फॉर्मूले नहीं भी याद हैं तो हम ओरली क्या करते हैं, क्वेश्चंस का आंसर निकाल सकते हैं। तो सबसे पहले अगर इसको मैं कन्वर्ट करूँ तो यहाँ पे नंबर ऑफ कट्स की बात कर लेते हैं। पहले हम लोग स्ट्रक्चर पे समझेंगे। नंबर ऑफ कट्स की अगर मैं बात करूं तो आपको पता है यहाँ पे अगर एन की वैल्यू तीन है तो हमें नंबर ऑफ कट्स कितने लगाने पड़ते हैं, एन माइनस वन, और ये प्रक्रिया हम कितनी बार दोहराएंगे, तीन बार। तो इस प्रकार यहाँ पे नंबर ऑफ कट्स कितने आ गए, छः।
लेकिन यहाँ पे अगर हम बात करेंगे नंबर ऑफ कट्स की, तो देखो ये आपका क्या हो गया, एन वन हो गया, ये हो गया आपका एन टू और ये हो गया आपका एन थ्री। और प्रत्येक बार हम क्या करते हैं, एन के लिए N minus one times cut लगाते हैं। तो यहाँ पे एन के लिए हम क्या करेंगे, अगर एन वन दिया है तो दो के लिए कितनी बार कट लगाएंगे, एक बार कट लगाएंगे। एन टू की वैल्यू तीन दिया है तो इसके लिए कितनी बार कट लगाएंगे, दो बार कट लगाएंगे। और एन थ्री की वैल्यू चार दिया है तो इसके लिए कितनी बार कट लगाएंगे, तीन बार कट लगाएंगे। तो इस प्रकार टोटल नंबर ऑफ कट्स यहाँ पे भी आपको कितने देखने को मिल रहे हैं, छः देखने को मिल रहे हैं। इसको हम प्रैक्टिकली भी समझने का प्रयास करते हैं। देखिए इसकी लंबाई, लंबाई थी दो, इसकी थी तीन और इसकी थी चार, ठीक है। तो जिसकी लंबाई दो है वहां पे कट कितनी बार लगाएंगे, एक बार लगाएंगे, ये इस प्रकार से हो जाएगा। जिसकी लंबाई तीन है वहां पे कितने, अच्छा ये तीन है, सॉरी दो ये था, दो ये वाली भुजा थी, तो यहाँ कट कितनी बार लगाएंगे, यहाँ एक बार कट लगाएंगे, यहाँ एक बार कट लगाएंगे। जिसकी लंबाई तीन है वहां कितनी बार कट लगाएंगे, तो वहां हम लोग दो बार कट लगाएंगे इस प्रकार से, एक दो। और जिसकी लंबाई चार है वहां कट कितनी बार लगेगा, तो वहां कट लगेगा आपका तीन बार, एक दो और तीन। तो इस प्रकार यदि आपको फॉर्मूला नहीं भी याद है, आपको एन वन, एन टू और एन थ्री की वैल्यू पता है, तो सब में से क्या कर देना है, एक एक कम कर देना है और सबको जोड़ देना है, तो क्या निकल जाएगा, टोटल नंबर ऑफ कट्स निकल जाएगा। पहली चीज। दूसरा हम लोगों ने सीखा था total number of smaller cubes, यानी कि कुल छोटे घनों की संख्या, जो कि हमें यहाँ पे भी निकालनी होगी और यहाँ पे भी निकालनी होगी। तो कुल छोटे घनों की संख्या जो हमें मिलती है वो कैसे मिलती है, एन का हम क्या कर देते हैं, क्यूब कर देते हैं। एन का हमें क्यूब करके मिल जाती थी, लेकिन यहाँ पे हमें कैसे मिलेगी छोटे घनों की संख्या, तो या तो आप क्या कर सकते हैं, जितने भी एन की वैल्यूज दिया गया है सबको क्या कर दीजिए आपस में मल्टीप्लाई, क्योंकि एन क्यूब में होता क्या था, यहाँ पे देखो ये होता था आपका एन, और तीनों ही एन की वैल्यू क्या होती थी, इक्वल होती थी, और एन क्यूब को जब आप तीनों एन को मल्टीप्लाई करोगे तो मिलेगा कितना आपको, एन क्यूब। क्लियर। जैसे अगर हम बात करें two into two into two करेंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, टू के क्यूब की वैल्यू मिल जाएगी। लेकिन यहाँ पे नंबर्स क्या है, अलग अलग है। नंबर्स यहाँ पे क्या है, अलग अलग है तो हमें क्या करना होगा, सारे नंबर्स का मल्टीप्लाई कर देना होगा, यानी कि दो गुणे तीन गुणे चार करोगे तो दो तिहाई छः चौके चौबीस। कुल घनों की संख्या कितनी मिल जाएगी, तो कुल घनों की संख्या मिल जाएगी आपको कितनी, चौबीस। क्लियर? तो जो दो बेसिक बातें थी वो हम लोगों ने यहाँ पे सीखी, यानी कि नंबर ऑफ कट्स और total number of smaller cubes. अगला जो कॉन्सेप्ट होगा वो हम लोग यहाँ पे सीखेंगे जब हम क्या करेंगे, घन के सभी सरफेसेस को किसी रंग से रंगेंगे और उसके बाद उसे स्मॉलर क्यूब्स में कन्वर्ट करेंगे तो कितने कलरलेस क्यूब्स मिलेंगे, कितने केवल एक सतह रंगीन वाले घन मिलेंगे, कितने केवल दो सतह रंगीन वाले घन मिलेंगे और कितने ऐसे घन होंगे जिनकी तीन सतहें क्या होंगी, रंगीन होंगी। यानी कि अगर हम क्यूब की बात करें तो क्यूब में एटमोस्ट आपको थ्री सरफेस कलर क्यूब्स मिल सकते हैं। बट अगर हम बात करें किसकी, Cuboid की, तो जब हम Cuboid से छोटे क्यूब्स बनाएंगे तो यहाँ पे आपको at most five surface colour cubes मिल सकते हैं, यानी कि पांच सतह रंगीन वाले घन मिल सकते हैं। इसको हम लोग यहाँ पे सीखेंगे और समझने का प्रयास करेंगे। चलिए, तो उसके लिए हम क्या करते हैं, स्ट्रक्चर लेते हैं। स्ट्रक्चर की अगर हम बात करें तो हम लेते हैं three is to four is to five का एक घनाभ, ठीक है। और यहाँ पे हम कंपेयर करेंगे किससे, क्यूब के फॉर्मूले से। यहाँ पे हम क्या करेंगे, Cuboid के लिए फॉर्मूला यहाँ पे हम लोग डिराइव करेंगे, देखेंगे कि कैसे क्यूब के फॉर्मूले से हम लोग Cuboid के लिए फॉर्मूला बना सकते हैं और प्रैक्टिकली भी देखेंगे कि कैसे अगर हमें कॉन्सेप्ट पता है तो हम आंसर कैसे निकाल सकते हैं। क्लियर? चलिए, ये तो हो गई बात। हम लोग क्या कर रहे हैं, एक Cuboid ड्रॉ करेंगे, कितने बाई कितने का, तो three is to four is to five. ऊंचाई की बात करें तो कितनी हो गई, थ्री हो गई। चौड़ाई की बात करें तो कितनी हो गई, फोर हो गई। और लंबाई की बात करें तो कितनी हो गई, फाइव हो गई। चलिए, तो अगर हम बात करें यहाँ पे three is to four is to five के एक Cuboid की, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको अगर हम छोटे छोटे घनों में परिवर्तित करेंगे, one is to one is to one के छोटे छोटे घनों में क्या करेंगे, परिवर्तित करेंगे। तो यहाँ पे हम लोग क्या देखेंगे, सबसे पहले नंबर ऑफ कट्स, जो कि आपने ऑलरेडी देखा, यानी कि अगर इस भुजा की लंबाई तीन है तो कट यहाँ पे कितने लगेंगे, दो लगेंगे।
ये हो गया आपका पहला कट और ये हो गया आपका दूसरा कट। फिर इस भुजा की लंबाई अगर चार है तो यहाँ पे कट कितने लगेंगे, तो यहाँ पे लगेंगे आपके तीन कट, यानी कि ये हो गया आपका पहला कट, ये हो गया आपका दूसरा कट और ये हो गया आपका तीसरा कट। फिर इस भुजा की लंबाई यदि पाँच सेंटीमीटर है तो ये हो गया आपका पहला कट, ये हो गया आपका दूसरा कट, ये हो गया आपका तीसरा कट और ये हो गया आपका चौथा कट। तो पाँच है तो कट कितने लगेंगे, चार। चलिए ये हो गई कुछ बेसिक बातें जो आपने ऑलरेडी क्या कर रखी, सीख रखी, यानी कि नंबर ऑफ कट्स की बात करेंगे और नंबर ऑफ अगर हम बात करेंगे टोटल स्मॉलर क्यूब्स की तो वो आप यहाँ पे निकाल सकते हैं। Total number of smaller cubes की बात करेंगे तो तीनों का क्या कर देना है, मल्टीप्लाई, यानी कि N one into N two into N three, clear. और अगर हम बात करेंगे टोटल नंबर ऑफ कट्स की तो N one minus one, N two minus one और एन थ्री माइनस वन करके क्या करोगे, सबको जोड़ दोगे। अब यहाँ पे हम बात करेंगे किसकी, only one surface colour cubes की, यानी कि केवल एक सतह रंगीन वाले घनों की संख्या की। फिर हम बात करेंगे only two surface coloured cubes की, और फिर हम बात करेंगे only three surface coloured cubes की। और अगर हम बात करें इन तीनों के लिए ही, और यहाँ पे एक हम लिख लेते हैं कलरलेस, कलरलेस क्यूब्स, और इन चारों के लिए ही हम यहाँ पे सबसे पहले लिख लेते हैं जो हम लोगों ने क्यूब में क्या सीखा है, फॉर्मूला सीखा है। तो क्यूब में जब हमें only one surface colour cubes निकालने होते तो हम क्या करते थे, ऐसे क्यूब्स कहाँ पाए जाते थे, सरफेसेस पे पाए जाते थे और सरफेस के सेंटर पे पाए जाते थे। तो हम क्या करते थे, यहाँ पे एन माइनस टू करके इंटू सिक्स कर देते थे, यानी कि सिक्स एन माइनस टू इसका क्या लेते थे, स्क्वायर, और मल्टीप्लाई किससे कर देते थे, सिक्स से कर देते थे। फिर बात करें ओनली टू सरफेस कलर, तो ऐसे क्यूब्स कहाँ पाए जाते हैं, ऐसे क्यूब्स आपके एजेस पे या फिर अगर हम बात करें तो किनारों पर पाए जाते हैं। और ऐसे क्यूब्स की संख्या कितनी होती थी, चूंकि किनारे कितने होते थे, बारह होते थे, और एक किनारे पे ऐसे क्यूब्स की संख्या कितनी मिलती थी, एन माइनस टू, तो इसको हम मल्टीप्लाई कर देते थे किससे, बारह से।
Only three surface colour cubes की बात करें तो कितना मिल जाता था अपने को? एट मिल जाता था, जो कि क्या होते थे आपके कॉर्नर क्यूब्स होते थे। और अगर मैं बात करूं कलरलेस क्यूब्स की तो इसकी वैल्यू क्या हो जाती थी? एन माइनस टू का क्यूब, यानी कि रंगहीन घनों की संख्या की अगर हम बात करें तो क्या हो जाता था? एन माइनस टू का क्यूब। चलिए अब यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, Cuboid के लिए सारी ही बातों को हम लोग यहाँ पे इम्प्लीमेंट करेंगे और देखेंगे कि Cuboid के लिए क्या फॉर्मूले बन के निकल के आते हैं और क्या कॉन्सेप्ट निकल करके आते हैं, जिससे हम क्या कर सकते हैं, ओरली या आसानी से बिना कॉपी पेन का इस्तेमाल किए क्वेश्चंस का आंसर निकाल सकते हैं। क्लियर? तो सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पे only one surface colour cubes की। तो यहाँ पे आपको वैल्यू कितनी मिल रही है? एन माइनस टू का स्क्वायर। वैल्यू कितनी मिल रही है? एन माइनस टू का स्क्वायर। तो अगर हम बात करें यहाँ पे आपके सिक्स हैं तो इसको हम क्या करेंगे, तीन भागों में बांटेंगे, क्योंकि यहाँ पे हमारे तीनों ही एन की वैल्यू क्या है, अलग अलग आ रही हैं। तो इसके लिए अगर हम बात करें तो सबसे पहले लिखेंगे two into N one minus two multiplied by N two minus two. आगे की बात करें plus two into N two minus two multiplied by N three minus two plus, नीचे लिख दे रहा हूं two into N three minus two multiplied by N one minus two, जिससे हम लोग क्या कर पाएंगे। देखो ये सिर्फ मैं फॉर्मूले आपको बता रहा हूँ, अप्लाई कुछ करने की आवश्यकता नहीं, डायरेक्ट हम लोग यहाँ पे आंसर निकालने वाले हैं, लेकिन इसको आप सीख लीजिए कि ये वैल्यूज़ यहाँ से बन रही हैं तो किस प्रकार से बन रही। फिर हम बात करेंगे only two surfaces coloured cubes की। तो ऐसे घनों की अगर हम संख्या की बात करें तो चूंकि यहाँ पे आपको एजेस दिखाई देती हैं कितनी, बारह, तो एजेस यहाँ पे भी आपके क्या होंगे, बारह होंगे। लेकिन वहाँ पे क्या होता था, क्यूब में क्या होता था, सभी भुजाओं की लंबाई लंबाई समान होती थी। लेकिन यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो जो एक साइज की आपको भुजा दिखाई दे रही है, ऐसी भुजाएं कितनी मिलेंगी पूरे के पूरे आकृति में, तो चार मिलेंगी। जैसे अगर हम बात करें तीन सेंटीमीटर वाली भुजा की, तो एक भुजा मिल गई, दो भुजा मिल गई, तीन भुजा मिल गई, एक इसके साइड में होगी चार भुजा, यानी कि तीन सेंटीमीटर की कितनी भुजाएं मिलेंगी, चार, चार सेंटीमीटर की कितनी भुजाएं मिलेंगी, चार, और पाँच सेंटीमीटर की कितनी भुजाएं मिलेंगी, चार। यानी कि प्रत्येक जो आपको साइज की या जो लंबाई की अगर हम बात करें भुजा दिखाई दे रही है तो कितनी भुजाएं मिलेंगी, चार। तो इसके लिए भी हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं फॉर्मूला क्या होने वाला है। तो इसके लिए होता था फॉर्मूला एन माइनस टू होता था। क्लियर? यहाँ पे अगर हम बात करें फॉर्मूला क्या होगा, तो ये हो जाएगा आपका फोर N one minus two plus four N two minus two और plus four N three minus two. Formula कुछ भी रटने की आवश्यकता नहीं, इसको हम लोग सम, समझने का प्रयास करेंगे। केवल अभी हम लोग यहाँ पे क्या कर रहे हैं, लिख रहे हैं कि फॉर्मूले किस प्रकार से यहाँ पे डिराइव होंगे अकॉर्डिंग टू क्यूब का अगर हम फॉर्मूले की बात करें तो उससे। कॉर्नर्स की बात करें तो यहाँ पे भी आपको आठ कॉर्नर्स देखने को मिलेंगे। अब हम लोग बात करेंगे यहाँ पे कलरलेस क्यूब्स की संख्या। देखो आठ कॉर्नर्स कब मिलेंगे, जब कभी भी आपकी किसी भी एन की वैल्यू दो अगर आ गई तो वहाँ पे अगर हम बात करें कलरलेस क्यूब्स आपको देखने को नहीं मिलेंगे। और जब कभी भी किसी एन की वैल्यू नोट डाउन करके आप इसको लिख सकते हैं, जब अगर आपका क्या हो एक एन की वैल्यू, इफ इसको नोट डाउन करके लिख लीजिए, then there is no colorless cube. Clear? अगर आपके किसी भी एन की वैल्यू क्या आ जाएगी, दो आ जाएगी, तो रंगहीन आपको वहां पे घन बनते हुए दिखाई नहीं देंगे। इसी प्रकार अगर यहाँ पे किसी if value of any n equals to one, अगर एक एन की वैल्यू आपको वन दिखाई दे रही है तो आपको यहाँ पे कॉर्नर क्यूब्स कितने मिलेंगे, then corner cubes will be equals to four. और अगर आपको यहाँ पे दो एन की वैल्यू क्या, यानी कि एन वन मान लेते हैं और एन टू, दो एन की वैल्यू अगर आपको क्या मिल रही है, वन मिल रही है। यदि आपको यहाँ पे दो एन की वैल्यू क्या मिल रही है, वन मिल रही है, तो यहाँ पे आपके जो कॉर्नर क्यूब्स होंगे, यानी कि तीन सतह, तीन सतह की बात नहीं करें हम, कॉर्नर क्यूब्स की बात करेंगे। यहाँ पे सतह का कलर एक, तीन से ज़्यादा होगा। हम बात करेंगे कॉर्नर क्यूब्स की, तो कॉर्नर क्यूब्स आपको कितने मिलेंगे, केवल और केवल दो। इसको हम लोग जानेंगे, इसको केवल अभी आपको केवल क्या कर लेना है, नोट डाउन करके रख लेना है। क्लियर? चलिए, तो हम लोग बात कर रहे थे रंगहीन घनों की संख्या की, ठीक है। चलिए जानते हैं कितने ऐसे क्यूब्स होंगे जिनके एक भी सतह पे रंग नहीं होगा। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं एन माइनस टू का हम लोग क्या करते हैं, क्यूब करते हैं। एन माइनस टू का हम लोग क्या करते हैं, क्यूब करते हैं। और चूंकि यहाँ पे हमारे पास एन की वैल्यू अलग अलग है तो हम क्या करेंगे, एन वन माइनस टू का N two minus two और multiply N three minus two. Clear? ये हो जाएगा कलरलेस क्यूब्स के लिए फॉर्मूला। अब देखो यहाँ पे मैं कॉन्सेप्ट की बात करने जा रहा हूँ, फॉर्मूले आपके सामने लिखे रखे हैं, चाहे तो आप इसका इस्तेमाल करें या फिर ना करें। यहाँ पे हम लोग डायरेक्ट ही समझने का प्रयास करते हैं कि कैसे क्वेश्चंस का हम लोग आंसर निकालेंगे। मान लेते हैं हमने कहा all the six surfaces of a cuboid is coloured with red colour. मान लेते हैं हमने क्या किया, दिए गए घनाभ के सभी सतहों को लाल रंग से रंग दिया और उसके बाद हमने one is to one is to one के इसको क्या किया, छोटे घनों में परिवर्तित कर दिया। तो सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पे किसकी, सबसे पहले हम बात करेंगे केवल एक सतह रंगीन वाले घनों की संख्या की, यानी कि ऐसे कितने घन हैं जिनकी केवल एक सतह क्या है, रंगीन है। तो ऐसे घनों की संख्या की अगर हम बात करें तो देखो जो फाइव इस टू फोर वाली सरफेस होगी, यानी कि जहाँ पे क्या मिलेंगे, बीस घन मिलेंगे। जहाँ जो फाइव इस टू फोर वाली सरफेस होगी वहां पे आपको अगर यहाँ ऊपर में दिखाई दे रहे हैं कितने, छः, तो नीचे में भी कितने मिल जाएंगे, छः, यानी कि कितने हो गए बताओ, बारह। यहाँ पे अगर हम बात करें मिल रहे हैं आपको कितने, तीन, तो साइड में भी मिलेंगे कितने आपको, तीन, यानी कि बारह छः कितने हो गए, अट्ठारह। यहाँ पे मिल रहे हैं दो, तो इसके पीछे भी मिलेंगे दो, यानी कि अट्ठारह चार कितने हो गए, बाईस। अब अगर हम बात करें इसकी वैल्यू हम लोग निकालेंगे कैसे, तो एक तो तरीका यह है कि आपके पास यहाँ पे फॉर्मूला है और एक तरीका यह है कि आपके पास यहाँ पे स्ट्रक्चर है। लेकिन अगर आपको फॉर्मूला भी नहीं याद है, स्ट्रक्चर भी नहीं याद है, तो हम यहाँ पे कैसे वैल्यू निकालेंगे। तो हमें पता है कि यहाँ पे ऐसे घन कितने बनेंगे, बारह। ऐसे घन कितने बनेंगे, बारह। तो बारह की अगर हम बात करें जैसे थ्री इस टू फोर, हम कर क्या रहे हैं, हम एक बार इसका मल्टीप्लाई इसके साथ कर रहे हैं, एक बार इसका मल्टीप्लाई इसके साथ कर रहे हैं और एक बार इसका मल्टीप्लाई इसके साथ कर रहे हैं। और ऐसे कितने कितने सरफेसेस मिलेंगे, तो हमें हर एक एन की वैल्यू का जब दूसरे एन की वैल्यू से मल्टीप्लाई करेंगे तो ऐसे दो सरफेसेस हमको मिलेंगे। जैसे हमने फोर इंटू फाइव किया तो हमें एक सरफेस मिला जहाँ पे क्या होंगे, बीस क्यूब होंगे। इन द सेम वे एक सरफेस हमें कहाँ मिलेगा, नीचे भी मिलेगा जहाँ पे क्या होंगे, बीस क्यूब्स होंगे। तो अगर बीस क्यूब्स हैं तो पांच इधर से हट गए, पांच इधर से हट गए, कितने हट गए, दस। और हमें पता है दो इधर से हट गए, दो इधर से हट गए, कितने हट गए, चौदह। यानी कि ऐसे घनों की संख्या जिनका केवल एक सतह रंगीन होगा कितने बच गए, छः। और हमें पता है यही कंडीशन हमें कहाँ मिलेगी, इसके नीचे भी मिलेगी। जब हम तीन इंटू चार यानी कि बारह की बात करेंगे तो चार इधर से हटा देंगे, चार इधर से हटा देंगे, एक ऊपर से एक नीचे से, कितने हटा दिए हमने, आठ दो दस हटा दिए, टोटल थे बारह, कितने मिल गए, दो, इसके पीछे मिल जाएंगे दो।
जब हम मल्टीप्लाई करेंगे थ्री इंटू फाइव, यानी कि जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तीन का किससे, पाँच के साथ, जब हमें कितने घन मिलेंगे, पंद्रह, जो कि यहाँ पे आपको बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो पाँच इधर से हटाएंगे, पाँच इधर से हटाएंगे, एक इधर से हटाएंगे, एक इधर से हटाएंगे, कितने मिल गए, तीन। और ऐसे ही मिलेगा हमें दूसरे सरफेस पे भी, तो कितने मिल जाएंगे, छः। ये हो गई प्रैक्टिकल बात। अगर आपके दिमाग में आकृति बन रही है, फीड है, नंबर्स का कॉन्सेप्ट आपको पता है, कितने हमें कम करने होते हैं ये पता है, तब तो आप निकाल सकते हो। अदरवाइज आपके लिए यहाँ पे दूसरा तरीका फॉर्मूला भी है, अगर आप फॉर्मूला फिर याद कर सकते हैं तो आप याद कर लीजिए। कॉन्सेप्ट सीखना है तो आप क्या कर सकते हैं, स्ट्रक्चर बना करके, पहली बात तो आप प्रीवियस वाला वीडियो देख लीजिए अगर आपने नहीं देखा है, और दूसरी चीज़ आप स्ट्रक्चर बना करके कॉन्सेप्ट भी सीख सकते हैं। दूसरा, जब हम बात करेंगे only two surfaces coloured cubes की, तो दो सतह रंगीन वाले घन कहाँ मिलते हैं, किनारों पर मिलते हैं। कितनी होती है वैल्यू, तो एन माइनस टू होती है एक किनारे के लिए। और अगर हम बात करें फाइव की, तो फाइव वाले जो सेंटीमीटर की जो लंबाई है, ऐसे कितने किनारे मिलेंगे, तो ऐसे चार मिलेंगे। तीन वाले के लिए कितने मिलेंगे, चार मिलेंगे, और चार वाले के लिए भी कितने मिलेंगे, चार मिलेंगे। तो थ्री माइनस टू करोगे तो वैल्यू मिल जाएगी वन, इसका मल्टीप्लाई किसमें कर दो, फोर में कर दो, यानी कितने मिल गए, चार। चार वाले किनारे कितने मिलेंगे, चार मिलेंगे, तो चार माइनस दो करोगे तो कितने आ गए, दो, इसका मल्टीप्लाई भी किसमें कर दो, चार में कर दो, यानी कितने हो गए, आठ। पांच वाले किनारे कितने मिलेंगे, चार मिलेंगे, यानी कि यहाँ पे हम बात करें दो सरफेस कलर क्यूब्स की, तो एक किनारे पे कितने मिलेंगे, तीन मिलेंगे, यानी कि इसका मल्टीप्लाई भी किसमें कर दो, फोर में कर दो, यानी कि बारह, आठ, बीस और चार, चौबीस मिलेंगे। अगर यहाँ पे आप वैल्यू की बात करोगे तो एन वन की वैल्यू थी थ्री, माइनस टू करोगे तो हो जाएगा वन, वन इंटू फोर करोगे तो कितना हो जाएगा, फोर। यहाँ पे देखो क्या हो जाएगा, एन टू की वैल्यू थी फोर, माइनस टू करोगे तो हो जाएगा टू, और फोर से मल्टीप्लाई करोगे तो एट। और एन थ्री की वैल्यू थी फाइव, माइनस टू करोगे तो कितना हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, और मल्टीप्लाई फोर में करोगे तो कितना हो जाएगा, ट्वेल्व हो जाएगा। यानी कि कुल ऐसे घनों की संख्या की बात करें तो कितने हो जाएंगे, चौबीस। अब हम लोग बात कर लेते हैं only three surface colour cubes की, तो ये आपको कॉर्नर क्यूब्स दिखाई दे रहे हैं, कितनी होगी इनकी संख्या, आठ। कलरलेस क्यूब्स की अगर हम बात करें तो कलरलेस क्यूब्स में आपको क्या दिया गया, N one minus two, N one की वैल्यू कितनी, थ्री, यानी कि माइनस टू करोगे कितना हो जाएगा, one. N two minus two यानी कितना आ जाएगा, टू। फिर एन थ्री माइनस टू करोगे तो कितना आ जाएगा, थ्री। यानी कि यहाँ पे आपको वैल्यू कितनी मिलेगी, तो ऐसे आपको छह घन मिलेंगे जिनकी कोई भी सतह रंगीन नहीं होगी। ऐसे घनों की संख्या कितनी हो जाएगी, छः हो जाएगी, जिनकी कोई भी सतह रंगीन नहीं होगी। अगर आपको एन की वैल्यू दी गई तो आप इसको डायरेक्टली भी निकाल सकते हैं। ठीक है, अब हम लोग यहाँ पे आते हैं क्वेश्चंस के ऊपर और इसको भी हम लोग डिस्कस करेंगे, इसके लिए अभी आपको टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। अब हम लोग आते हैं क्वेश्चन के ऊपर।
क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो बोला है एक घनाभ के आकार की लकड़ी के गुटके की लंबाई चार सेंटीमीटर, चौड़ाई तीन सेंटीमीटर और ऊंचाई कितनी है? पाँच सेंटीमीटर है, यानी कि जो हम लोगों ने अभी स्ट्रक्चर ड्रॉ किया। फिर बोल रहा है five is to four centimetre माप वाली दो भुजाओं को किस रंग से रंग दिया जाता है? लाल रंग से रंग दिया जाता है। चलो बना लेते हैं यहाँ पे एक, तीन चार पाँच, तीन चार पाँच। तो जहाँ तीन है वहाँ कट कितने लगेंगे? दो। जहाँ चार है कट कितने लगेंगे? तीन। और जहाँ पाँच है कट कितने लगेंगे? चार। और इसको हमने रंगा किस रंग से है? तो यहाँ पे रंग के लिए आपको अलग अलग सरफेस, यानी कि फाइव इस टू फोर, तो फाइव इस टू फोर यानी कि जिस सरफेस पे कहाँ आपको बीस घन दिखाई दे रहे हो उसको किस रंग से रंगा गया है? लाल रंग से रंगा गया है। तो यहाँ हम लोग लिख लेते हैं रेड। फिर अगर हम बात करें फोर इस टू थ्री यानी कि जहाँ पे आपको बारह घन दिखाई दे रहे हैं, तो बारह घन आपको यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं, इस सरफेस को किस रंग से रंगा गया है? तो इस सरफेस को रंगा गया है नीले यानी कि ब्लू कलर से। और इसके बाद आपको बोला जा रहा है फाइव इस टू थ्री यानी कि जहाँ पे आपको पंद्रह घन दिखाई दे रहे हैं उसको किस रंग से रंगा गया है? तो उसको रंगा गया है ग्रीन कलर से, हरे रंग से। इतनी बात क्लियर, ठीक है। अब हम बात करेंगे यहाँ पे पूछे गए प्रश्नों की। तो पूछे गए प्रश्नों में बोल रहा है केवल दो सतह क्या है? लाल है। कितने ऐसे सरफेस है जिसके केवल दो सतह लाल है? तो यहाँ पे आपको एक भी ऐसा क्यूब नहीं मिलेगा जिसके क्या होंगे, केवल दो सतह लाल होंगे। क्यों? क्योंकि ऊपर में रेड है तो नीचे में भी आपको मिलेगा रेड, यहाँ पे ग्रीन है तो साइड में मिलेगा आपको क्या, ग्रीन, और इधर ब्लू है तो पीछे मिलेगा क्या आपको, ब्लू। यानी कि यहाँ पे एक भी ऐसे घन नहीं होंगे जिनकी केवल दो सतह का रंग क्या हो, लाल हो, यानी कि इसकी संख्या कितनी हो जाएगी, शून्य हो जाएगी।
फिर बात करें केवल एक सतह का रंग क्या है? नीला है। केवल एक सतह का रंग क्या है? नीला है। तो हम बात करेंगे किसकी? एन वाली वैल्यू की। तो नीले के लिए अगर हम बात करें तो थ्री इस टू फोर वाले पे हमको कौन सा रंग दिखाई दे रहा था? नीला रंग दिखाई दे रहा था। यानी कि थ्री इस टू फोर वाले की अगर हम बात करें, बारह वाले की बात करें तो हमें केवल एक सरफेस पे नीला रंग चाहिए। तो हमें पता है चार इधर से हटाएँगे, चार इधर से हटाएँगे, एक ऊपर से एक नीचे से, तो बचा कितना? आठ दो दस तो हमने हटा दी, तो बचा केवल और केवल अपने पास कितना? दो। यानी कि एक सरफेस की अगर हम बात करें तो एक सरफेस पे ऐसे यहाँ पे हमें कितने क्यूब्स दिखाई दे रहे हैं जिनकी केवल एक सतह का रंग नीला है, तो एक सरफेस पे मिल रहे हैं दो। और इस प्रकार की कितनी सतहें हैं? तो इस प्रकार की दो सतहें हैं। यानी कि अगर हम बात करें ऐसे घनों की संख्या की तो कितनी आ जाएगी? चार। बात कर लेते हैं अगले पूछे गए क्वेश्चन की, तो बोला है केवल एक सतह का रंग लाल है, तो लाल रंगा गया है फाइव इस टू फोर यानी कि ट्वेंटी वाले पे, तो पाँच इधर से हटाएँगे, पाँच इधर से हटाएँगे, दो ऊपर से हटाएँगे, दो नीचे से हटाएँगे, यानी कि दस चार चौदह हमने हटा दिए। तो यहाँ पे मिल रहे हैं हमें कितने? छः। यहाँ पे मिल रहे हैं हमें छः, इसके नीचे भी मिलेंगे छः, यानी कि ऐसे अगर हम बात करें क्यूब्स की संख्या की तो कितने हो गए? बारह। अब आपसे बोला जा रहा है केवल दो सतह का रंग क्या हो? नीला हो, तो नीला रंगा किस पे गया है? फोर इस टू, नीला रंगा गया फोर इस टू फाइव वाले पे, सॉरी नीला रंगा गया फोर इस टू थ्री वाले पे। केवल दो सतह का रंग नीला हो तो अपोजिट सरफेसेस हैं, तो ऐसे कोई भी क्यूब नहीं होंगे जिनकी दो सतहें क्या हो, समान रंग की हो। ऐसा कब पॉसिबल है? या तो हमने सभी को क्या किया होता, एक ही रंग से रंग दिया गया, रंग दिया होता, या फिर क्या किया होता हमने एडजेसेंट सरफेसेस पे एक कलर रंगा होता। क्लियर? अब बात अगर हम करें रंगहीन घनों की संख्या यानी कि कलरलेस क्यूब्स की संख्या, तो कलरलेस क्यूब्स के लिए हम लोग क्या करते थे? एन वन माइनस टू करते थे, फिर multiplied by N two minus two और multiplied by N three minus two. ठीक है, तो अगर हम बात करें एन वन की वैल्यू है तीन माइनस टू करोगे तो कितना आ जाएगा? एक। एन टू की वैल्यू है चार माइनस टू करोगे कितना आ जाएगा? दो। और एन थ्री की वैल्यू कितनी है? पाँच माइनस दो करोगे कितना आ जाएगा? तीन। यानी कि ऐसे घनों की संख्या कितनी हो जाएगी? छः हो जाएगी। फिर हम बात करें केवल तीन सतहें क्या हो, रंगीन हो, यानी कि हम बात कर रहे हैं किसकी, कॉर्नर क्यूब्स की, और ऐसे क्यूब्स की संख्या कितनी आ जाएगी? आठ आ जाएगी। आगे आपको बोला गया अधिकतम क्या हो, दो सतहें रंगीन हो, और ध्यान दीजिए यहाँ पे कलर मेंशन नहीं किया गया। अधिकतम क्या हो, दो सतहें रंगीन हो, और दो सतह रंगीन वाले घनों की जो संख्या होती है वो कितनी होती है, एन माइनस टू। वहाँ पे मल्टीप्लाई हम बारह से करते थे और यहाँ पे हमें क्या पता है कि हर एक जो साइज़ की भुजा है वो चार चार मिलेगी। तो पाँच सेंटीमीटर वाली भी चार मिलेगी। वैल्यू कितनी होती है? एन माइनस टू तो पाँच में से दो घटाओगे तो वैल्यू कितनी आएगी? तीन तीन इंटू चार करोगे तो बारह। चार वाली साइज़ की कितनी भुजा मिलेगी? तो चार मिलेगी और एक भुजा पे कितने घन मिलेंगे? एन माइनस टू तो चार में से दो घटाओगे तो दो और दो गुणे चार करोगे तो आठ। और तीन सेंटीमीटर साइज़ वाले की भुजा की अगर हम बात करें तो ऐसी भुजा भी हमें मिलेगी चार। और एक भुजा पे ऐसे घनों की संख्या की बात करें तो एन माइनस टू यानी कि वन इंटू फोर करोगे तो फोर। और इस प्रकार अगर हम बात करें, अधिकतम दो सतहें बोला है तो ये तो हो गई आपके दो सरफेस कलर वाले क्यूब्स। फिर हम बात कर लेंगे एक सरफेस कलर वाले क्यूब्स की, फिर हम बात कर लेंगे कलरलेस क्यूब्स की, और सबको क्या कर देंगे, जोड़ देंगे, क्योंकि वर्ड आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है क्या, मैक्सिमम या फिर अधिकतम, ठीक है, या एटमोस्ट, ठीक है। तो अगर हम बात करें ऐसे घनों की संख्या की, तो एक तो तरीका ये हो गया कि हमने निकाल लिए दो भुजा रंगीन वाले घनों की संख्या, फिर एक भुजा रंगीन वाले घनों की संख्या निकालें और फिर हम क्या निकाल लें, कलरलेस क्यूब्स की संख्या निकालें, सबको जोड़ दें। या सीधे सीधे हम क्या कर सकते थे, यहाँ पे तीन सतह रंगीन वाले घनों की संख्या माइनस कर सकते थे। कहाँ से, कुल घनों की संख्या से। कुल घनों की संख्या की बात करें तो कितना हो जाएगा, three into four into five, यानी कि तीन चौके बारह पंचे साठ। साठ में से क्या कर देना था हमें, आठ माइनस कर देना था, यानी कि वैल्यू कितनी आ जाएगी, फिफ्टी टू। वैल्यू कितनी आ जाएगी, फिफ्टी टू। जबकि बोल रहा है केवल दो सतहें नीले तथा हरे रंग से रंगी हो ऐसे घनों की संख्या, केवल दो सतहें क्या हो, नीले तथा रंग हरे रंग से रंगी हो ऐसे घनों की संख्या। तो देखो वर्ड आ गया यहाँ पे क्या, केवल, ओनली। तो ऐसे घनों की संख्या की बात करें तो एक तो यहाँ मिल जाएगा आपको, फिर एक यहाँ मिल जाएगा, एक यहाँ मिल जाएगा और एक इसके पीछे मिल जाएगा, यानी कि ऐसे घनों की संख्या की बात करें तो कितने हो जाएँगे, चार हो जाएँगे, जिनकी केवल एक सतह का रंग क्या हो, नीला हो तथा एक सतह का रंग क्या हो, हरा हो। बेसिकली आपसे क्वेश्चन क्या पूछेगा, only one surface colour cubes, only two surface colour cubes और only three surface colour cubes या फिर कलरलेस क्यूब्स, ठीक है। लेकिन यहाँ पे मैंने आपको हर एक टाइप से जो क्वेश्चन आपके बन सकते थे वो ऑलमोस्ट यहाँ पे मैंने करा दिए हैं। चलिए एक और क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है, इसको भी हम लोग डिस्कस कर लेते हैं और फटाफट से क्वेश्चंस का आंसर निकालते हैं। क्वेश्चन की अगर मैं बात करूं तो बोला है फोर, सिक्स और सिक्स, यानी कि अगर हम बात करें यहाँ पे, अच्छा एक घनाभ आकार के लकड़ी के गुटके की लंबाई 6 सेंटीमीटर, चौड़ाई 4 सेंटीमीटर और ऊंचाई क्या दिया है, एक सेंटीमीटर दिया है। तो जो मैंने आपको नोट डाउन करा के बातें लिखाई थी कि जब कभी भी क्या होगा, एटलीस्ट एक एन की वैल्यू आपको एक मिल जाएगी। क्यों एक एन की वैल्यू मैं बोल रहा हूँ, क्योंकि एक सेंटीमीटर को जब एक सेंटीमीटर में आप डिवाइड करेंगे, वन बाई वन करेंगे तो वैल्यू आपकी वन ही आने वाली है। क्लियर? जब सिक्स को आप डिवाइड बाई सिक्स वन करेंगे तो वैल्यू आपको सिक्स मिलेगी, और जब फोर को आप डिवाइड बाई वन करेंगे तो वैल्यू आपको क्या मिलेगी, फोर मिलेगी। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूं, लंबाई छः, ऊंचाई एक और चौड़ाई चार। चलिए, तो अगर यहाँ पे हम बात करें, अब हम क्या लगाएंगे, सबसे पहले इसमें कट लगाएंगे। जहाँ एक है वहाँ जीरो कट यानी कि माइनस वन होता है, ये हो गया एक। जहाँ चार है वहाँ माइनस वन करोगे तो तीन कट यानी कि एक दो तीन। और जहाँ छः है वहाँ कितने कट, पाँच कट यानी कि ये हो जाएगा आपका एक, ये हो जाएगा आपका दो, ये हो जाएगा आपका तीन, ये हो जाएगा आपका चार और ये हो जाएगा आपका पाँच। क्लियर? तो अगर टोटल नंबर ऑफ कट्स पूछेगा तो सिक्स माइनस वन यानी कि फाइव, फोर माइनस वन यानी कि थ्री और वन माइनस वन यानी कि जीरो। तो टोटल नंबर ऑफ कट्स कितने हो जाएंगे, आठ हो जाएंगे। अब यहाँ पे क्वेश्चन में जैसा कि आपको दिया गया है, इनको हम लोग अलग अलग रंगों से रंगेंगे। फोर इस टू वन वाले को हमने रंगा है किससे, काले रंग से, यानी कि यहाँ पे कलर की अगर हम बात करें तो क्या है, ब्लैक। फिर उसके बाद आपको बोला जा रहा है सिक्स इंटू वन वाले को हमने रंगा है रेड से, तो ये हो जाएगा आपका रेड। और सिक्स इंटू फोर वाले को हमने रंगा है ग्रीन से, यानी कि ये हो जाएगा आपका ग्रीन, यानी कि हरे रंग से। क्लियर? अब यहाँ पे सबसे पहले हम बात करेंगे only one surface colour cubes की। ध्यान दीजिएगा, हम बात करेंगे ओनली वन सरफेस फिर हम बात करेंगे ओनली टू सरफेस, फिर हम बात करेंगे ओनली थ्री सरफेस, फिर हम बात करेंगे ओनली फोर सरफेस और फिर हम बात करेंगे only five surface coloured cubes की। तो मैंने बताया जब हम क्या करेंगे, घनाभ के बड़े टुकड़े को काट के छोटे घनों में परिवर्तित करेंगे तो एटमोस्ट जो आपके कलरफुल सरफेसेस हो सकते हैं वो कितने हो सकते हैं, पाँच। क्लियर? तो यहाँ पे अगर हम बात करें only one surface coloured cubes की, तो जब मैंने आपसे कहा था क्या कि कभी भी आपका अगर n की वैल्यू, एक n की वैल्यू क्या दिखाई दे जाए, वन दिखाई दे जाए, तो वहां पे कॉर्नर्स कितने बनेंगे, चार बनेंगे। यानी कि यहाँ पे कोनों की संख्या कितनी आपको मिल रही है, चार, एक दो तीन चार, यानी कि कॉर्नर क्यूब्स कितने मिलेंगे, चार मिलेंगे। जब कभी भी मैंने कहा था एक एन की वैल्यू कितनी आ जाएगी, वन आ जाएगी, तो कॉर्नर्स कितने मिलेंगे, चार। क्लियर? इसी प्रकार अगर बात करें, जब हमने कहा था जब कभी भी दो कॉर्नर्स की संख्या कितनी आ जाएगी, एक आ जाएगी, तो कोने कितने मिलेंगे, दो मिलेंगे। ये बातें मैंने आपको नोट करा के लिखाई थी। तो यहाँ पे पहले हम एक वाले की बात कर लेते हैं। तो अगर हम यहाँ पे बात करें only one surface coloured cubes की, तो ऐसे घन हमको कहाँ देखने को मिलते हैं, सतहों पे देखने को मिलते हैं, और सतह के कहाँ, सेंटर पे देखने को मिलते हैं। तो अगर आपको लग रहा हो, आप में से अगर किसी को भी लग रहा हो कि ऐसे घनों की संख्या कितनी है, अगर आप में से किसी को भी लग रहा हो कि ये दो दो चार दो छः दो आठ ऐसे घन हैं जिनके केवल एक सतह रंगीन है, तो ये आपकी गलत फहमी है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे ऊपर तो आपको ग्रीन कलर दिखाई दे ही रहा है, साथ ही साथ इसके नीचे भी क्या हो जाएगा, ग्रीन कलर हो जाएगा। यानी कि अगर हम बात करें only one surface coloured cubes की, तो ऐसे घनों की संख्या कितनी हो जाएगी, जीरो हो जाएगी इस दिए गए कंडीशन के अकॉर्डिंग। क्लियर? अगर हम बात करें only two surface coloured cubes की, तो यही वो घन है जिनके केवल और केवल कहाँ होगा, दो सतहों पे हरा रंग दिखाई देगा या दो सतहों पे आपको रंग दिखाई देगा। और ऐसे घनों की संख्या की बात करें तो एक यहाँ पे मिल रहा है कितना, आठ। तो अगर आपको ये लग रहा हो कि नीचे भी आठ मिलेंगे तो भाई साहब ये एक ही क्यूब होंगे जो कि यहाँ से भी आपको दिखाई देंगे और नीचे से भी दिखाई देंगे। यानी कि ऐसे घनों की संख्या की बात करें तो कितने हो जाएंगे, आठ।
फिर only three surface coloured cubes की बात करें तो अगर आपको लग रहा हो ये कॉर्नर क्यूब्स, अगर आपको लग रहा है ये कॉर्नर क्यूब्स जिनका तीन सतह रंगीन है तो ध्यान दीजिए यहाँ से कलर होगा, यहाँ से कलर होगा, यहाँ से कलर होगा, एज वेल एज नीचे से भी क्या होगा, कलर होगा, यानी कि ये आपके थ्री सरफेस कलर क्यूब्स में कंसीडर नहीं किए जाएंगे। यानी कि जब कि हम बात करें इन घनों की संख्या की, एक सरफेस कलर, दो सरफेस कलर, साथ ही साथ नीचे से भी कलर, तो ऐसे घनों की संख्या की बात करें तो देखो यहाँ पे मिल रहा है एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, ये ग्यारह और बारह, जिनके केवल तीन सतह रंगीन है, ऐसे घनों की संख्या की बात करें तो कितने हो गए, ऐसे घन हो गए आपके बारह। अब हम बात करेंगे only four surfaces coloured cubes की, तो जिनके केवल चार सतह रंगीन हो, तो जो कॉर्नर वाले आपको अभी तक तीन सतह रंगीन के साथ दिखाई दे रहे थे, अब वो आपको चार सतह रंगीन के साथ दिखाई देंगे। और मैंने कहा जब किसी भी एन की वैल्यू क्या होती है, एक आ जाती है, तो कॉर्नर क्यूब्स आपको चार मिलेंगे, साथ ही साथ वो आपको मिलेंगे चार सतह रंगीन के साथ, यानी कि चार सतह रंगीन वाले घनों की संख्या की अगर हम बात करें तो कितने हो जाएंगे, चार हो जाएंगे। जबकि हम बात करें पांच सतह रंगीन वाले घनों की संख्या तो क्या आ जाएगी, जीरो, यानी कि शून्य। यहां तक क्लियर। चलिए अब हम बात कर लेते हैं जब पांच सतह रंगीन वाले हमें क्या मिलेंगे, घन मिलेंगे, इसके बारे में भी हम थोड़ा सा चर्चा कर लेते हैं। हालांकि क्वेश्चन नहीं है, इसको हम लोग ड्रॉ करके समझने का प्रयास करते हैं। हमने कहा one is to one is to four का क्या है, एक आपका Cuboid है, जिसको हम one is to one is to one के छोटे घनों में परिवर्तित करेंगे। तो अगर हम बात करें वन वन फोर, तो जो वन था वहां पे कोई कट नहीं लगेगा, लेकिन हम बात करें ये हो गया वन, ये हो गया वन, ये हो गया फोर। यहाँ पे अगर हम बात करें फोर है तो कट कितने लगेंगे, तीन, एक दो तीन। तो यहाँ पे अगर हम बात करें टोटल नंबर ऑफ कट्स की, तो टोटल नंबर ऑफ कट्स भी कितने आपको दिखाई दे रहे हैं, तीन दिखाई दे रहे हैं। क्लियर। अब यहाँ पे अगर हम बात करें वन सरफेस कलर्ड क्यूब्स की, हम बात करेंगे टू सरफेस कलर्ड क्यूब्स की, हम बात करेंगे थ्री सरफेस कलर्ड क्यूब्स की, हम बात करेंगे फोर सरफेस कलर्ड क्यूब्स की, एज वेल एज हम बात करेंगे फाइव सरफेस कलर्ड क्यूब्स की, और बात करेंगे जीरो सरफेस यानी कि कलरलेस क्यूब्स की संख्या की। तो मान लेते हैं कि हमने बड़े घनाभ के टुकड़े को लाल रंग से रंग दिया था, यानी कि हमने क्या किया था, इसको रेड कलर से रंग दिया था। फिर उसके बाद हमने क्या किया, इसको one is to one is to one के छोटे घनों में परिवर्तित कर दिया। अब आपको बताना है एक सतह रंगीन वाले घन, तो कोई भी ऐसी यहाँ पे आपको घन, कोई भी ऐसा घन आपको बनता हुआ दिखाई नहीं देगा जिसकी केवल एक सतह पे क्या हो, रंग हो, यानी कि ऐसे घनों की संख्या कितनी हो जाएगी, ज़ीरो। ओनली टू सरफेस की बात करें तो ऐसे घनों की संख्या भी कितनी हो जाएगी, ज़ीरो हो जाएगी। जबकि हम बात करें only three surface coloured cubes की तो एक और दो, ऐसे घनों की संख्या कितनी हो जाएगी, दो हो जाएगी। और अगर हम बात करें, सॉरी ओनली थ्री सरफेस बोला है, ऐसे घनों की संख्या भी कितनी हो जाएगी, ज़ीरो हो जाएगी। देखो ओनली थ्री सरफेस फोर की जब बात करेंगे तो ऐसे घनों की संख्या कितनी हो जाएगी, दो, यानी कि एक इधर से रंगीन, एक इधर से रंगीन, एक नीचे से रंगीन और एक साइड से रंगीन, ऐसे घनों की संख्या कितनी हो जाएगी, दो। लेकिन जब हम बात करेंगे तीन सतह रंगीन वाले घन तो ऐसा कोई भी घन नहीं दिखाई देगा, यानी कि इसकी संख्या भी कितनी हो जाएगी, जीरो हो, आपको यहाँ पे जीरो बनती हुई दिखाई देगी। जबकि हम बात करें यहाँ पे पांच सतह रंगीन वाले घनों की संख्या की तो देखो एक, दो, तीन, चार और पांच, यानी कि इस वाले क्यूब की अगर हम बात करें तो इसकी पांच सतहों पे क्या होगा, लाल रंग होगा। जबकि इस वाले क्यूब की बात करें तो इसकी भी पांच सतहों पे क्या होगा, लाल रंग होगा, यानी कि ऐसे घनों की संख्या कितनी हो गई, दो। जबकि हम बात करें कलरलेस क्यूब्स की तो कलरलेस क्यूब्स की संख्या भी कितनी हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। क्लियर? तो घनाभ को थोड़ा सा अगर आपके दिमाग में एक इमेज बैठ जाती है कि प्रत्येक जो भुजा की साइज है वह आपको चार भुजाएं दिखाई देंगी, प्रत्येक साइज की जो भुजा है घनाभ की आकृति में चार भुजाएं दिखाई देंगी, प्रत्येक भुजा पे कितने किस प्रकार के क्यूब बनते हुए दिखाई दे रहे हैं, अगर ये आपके दिमाग में बैठ गया तो आपको कोई भी फॉर्मूला रटने की आवश्यकता नहीं है। तो ये मैंने आपको पूरे कॉन्सेप्ट बताया कि देखो कब पांच सतहों पे रंग दिखाई देगा, कब चार सतहों पे रंग दिखाई देगा, बाकी आपको तीन सतह, दो सतह, एक सतह और जीरो सतह यानी कि कलरलेस क्यूब्स के बारे में भी मैंने बताया। अब हम बात कर लेते हैं कुछ क्वेश्चंस की जो कि आपके क्यूब पर आधारित हैं, जो कि आपके एग्जाम में पूछे गए प्रश्न हैं, और इसका आंसर हम लोग ओरली निकालेंगे, इसके लिए कोई भी स्ट्रक्चर ड्रॉ नहीं करेंगे। एक ठोस घन की चार सतहों को लाल रंग से तथा दो विपरीत सतहों को हरे रंग से रंग दिया गया है। अब इसे काटकर एक एक सेंटीमीटर भुजा वाले चौंसठ घनों में विभाजित कर दिया गया। ऐसे कितने घन हैं जिनके तीनों सतह हरे रंग से रंगे गए हैं, तो ऐसे घनों की संख्या कितनी हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। क्लियर? चलिए, क्यों जीरो हो जाएगी? क्योंकि केवल और केवल दो सरफेसेस भी, भी ही क्या आपको दिखाई दे रहा था, ग्रीन कलर दिखाई दे रहा था। तो यानी कि तीनों सतह रंगीन वाले घनों की संख्या की बात करेंगे तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो ऐसे घनों की संख्या हो जाएगी आठ, जो कि क्या होंगे, कॉर्नर क्यूब्स होंगे। लेकिन कोई भी ऐसा घन नहीं होगा जिसकी तीनों सतहें क्या हो, हरे रंग से रंगी गई हो। साथ ही साथ ना कोई ऐसा घन होगा जिसकी तीनों सतहें लाल रंग से रंगी गई हो। एक क्यूब हम लोग बना के रख लेते हैं बिना कट वाला, आपको समझने में आसानी होगी।
चलो, तो अगर मैंने कहा यहाँ पे ग्रीन रंगे थे, यहाँ पे ग्रीन रंगे थे, तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ से जो आपको क्यूब मिलता, यहाँ पे तो ग्रीन होता लेकिन यहाँ क्या होता, रेड होता, यहाँ रेड होता। यहाँ पे जो क्यूब मिलता यहाँ पे ग्रीन होता, साइड में रेड होता, यहाँ रेड होता, ठीक है। मतलब दो आपके क्या होते हैं यहाँ पे सरफेसेस रेड होते। इसी प्रकार यहाँ पे जो कॉर्नर क्यूब मिलता, क्यूब मिलता यहाँ पे ग्रीन होता, पीछे रेड होता और साइड में क्या होता, रेड होता। यहाँ पे जो आपको क्यूब मिलता ऊपर क्या होता, ग्रीन होता, सामने क्या होता, लाल होता और साइड में क्या होता, रेड होता। यहाँ वाला जो क्यूब मिलता वो रेड होता, सामने से नीचे से क्या होता, ग्रीन होता और साइड से क्या होता, रेड होता। यहाँ पे जो क्यूब मिलता सामने से रेड होता, साइड से रेड होता, नीचे से क्या होता, ग्रीन होता। और एक क्यूब मिलता इसके पीछे जो कि नीचे से ग्रीन होता, साइड से रेड होता और पीछे से भी क्या होता, रेड होता। यानी कि दो सतह रंगीन क्या, दो सतह क्या हो, हरे रंग की हो, ऐसे घनों की संख्या क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। चलिए बात कर लेते हैं, यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया ऐसे कितने घन हैं जिनके कम से कम एक सतह लाल रंग से रंगे गए हैं। तो अगर हम मान लेते हैं, पहले इसको बना लेते हैं तभी आप इस क्वेश्चन को समझ पाएंगे। तो अगर हम मान लेते हैं यहाँ पे रेड है, यहाँ पे रेड है, यहाँ रेड है, नीचे में रेड है और पीछे में भी क्या है, रेड है। तो सबसे पहले तो हम बात कर लेंगे इन सोलह घनों की जो कि हमें ऊपर से मिल रहे हैं। इसी प्रकार हमें नीचे वाले सरफेस से भी कितने मिल जाएंगे, सोलह घन मिल जाएंगे। तो ऐसे कितने घन हमें मिल गए, तो ऐसे मिल गए हमें अभी तक कितने, बत्तीस घन। अब हम बात करेंगे इन घनों की संख्या की। हम बात करेंगे इन घनों की संख्या की। तो जब इसको हम यहाँ से काटेंगे, इस वाली लेयर को जब हम काटेंगे तो इधर मिल जाएंगे अपने को कितने, आठ, और साथ ही साथ इसके पीछे यानी कि लास्ट वाली लेयर पे मिल जाएंगे अपने को आठ। और ऐसे घनों की संख्या की बात करें तो कितना हो जाएगा, फोर्टी एट, यानी कि अड़तालीस ऐसे घन होंगे जिनके कम से कम क्या होगा, एक सतह पे लाल रंग होगा। चलिए अब देखते हैं यहाँ पे अगला क्वेश्चन आपसे क्या पूछा गया है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया ऐसे कितने घन हैं जिनके कम से कम एक सतह हरे रंग से रंगे गए हैं। तो ऐसे घनों की संख्या की बात करें तो कितने हो जाएंगे, थर्टी टू हो जाएंगे। क्यों हो जाएंगे थर्टी टू, क्योंकि अपोजिट सरफेसेस पे आपको दिखाई दे रहे हैं ग्रीन कलर, और ऐसे क्वेश्चंस को मैंने ऑलरेडी सॉल्व कराया हुआ है जो कि आप सेशन नंबर वन में जा करके देख सकते हैं। क्लियर।
तो ये हो गई बात आपकी किसकी, क्यूब एंड Cuboid पर बेस्ड प्रश्नों की, यानी कि किसी भी प्रकार का क्वेश्चन हो, अगर आपको बेसिक कॉन्सेप्ट पता है, आपको स्ट्रक्चर ड्रॉ करना आता है, इन केस अगर क्वेश्चन का लेवल बहुत ज़्यादा आपको लग रहा है, आपके नंबर ऑफ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस नहीं है, तो आप स्ट्रक्चर ड्रॉ करके भी बना सकते हो। अदरवाइज फॉर्मूले के अगर आप भरोसे बैठेंगे तो बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस आप लोगों ने देखे जो कि फॉर्मूलों से सॉल्व नहीं होने वाले हैं। क्लियर? तो कहना यही होगा कि आप क्या करें, प्रॉपर एक नोट्स बना लीजिए रिवीजन के लिए, जो कि आप क्या करेंगे एग्जाम से पहले रिवाइज कर सकें। नंबर ऑफ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करिए। ऑलरेडी मैंने यहाँ पे आपको सेशन में अच्छे खासे नंबर ऑफ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कराई है। इसके साथ ही साथ अगर मैं बात करूँ तो आप लोगों को क्वेश्चंस प्रैक्टिस शीट के तौर पे भी प्रोवाइड कराया जाएगा, जिसको आप लोग क्या कर सकते हैं, हल कर सकते हैं। तो ये था क्यूब एंड Cuboid यानी कि घन तथा घनाभ। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में एक नए चैप्टर के साथ। आज के लिए इतना ही। Thank you.